बिर्शा मुंडा कौन थे चलिए जानते हैं इस एपिसोड में आदिवासियों के महानायग बिर्शा मुंडा का जन में 15 नौंबार 1875 को जहारखंड के एक आदिवासि दंपत्य सुगना और कर्मी के घर हुआ था भारती इतिहास में बिर्शा मुंडा एक ऐसे नायग थे जन्होंने भारत के जहारखंड में अपने करांद कारीच चिंतन से उनिश्वी सताब्दी की उत्रार्थ में आदिवासि समाथ की दसा और दिशा बदलकर नविंतम समाज और रानितिक युक का सुद्रपात किया विर्शा मुंडा ने साहाज की स्याही से पुरुशार्थ के प्रिष्टों पर सौर की सब्दा वली रची उन्होंने हिंदू धर्म और इसाय धर्म का बरिकी से अध्धन किया तथा इस निसकर्स पर पहुँँचे की आध्वासी समाझ मिस्तनुजों से बर्मित है ही हिंदू धर्म को भी ठीक से नतिस्तम स्मस पा राया है और नग्रहन कर पर रहा है बिर्शा मुंडा ने महसूस किया कि आचरण के धरातल पर आजवासी समाज अंध्विस्वासों की आंधियों में तिन केसा उड़ रहा है तथा आस्था के मामले में भटक रहा है उन्होंने याभी अन्भो किया कि समाजी कुरूतियों के कोहरे ने आजवासी समाज को ग्यान के प्रकास से वंचित कर दिया है धर्म के बिंदु पर आजवासी कभी मिसरियों के प्रलोबन में आ जाते हैं तो कभी धखोशलों को ही इसवर मान लेते हैं भारती जमीदारों तथा बिटिस सासकों के सोचलर की भट्टे में आजवासी समाज जल लहा था जुर्शा मुंडा ने आजवासीयों को सोचलर की नाड़की यातना से मुक्ति दिलाने के लिए उन्हें तीन अस्तरों पर संग्ड़ित करना आवस्क समझे पहला तो समाजिक अस्तर पर ताकि आजवासी समाज अंद्विस्वासों और धोकोशलों के चंगुल से छूट कर पाखन के पिंजने से बहार आ सके इसके लिए उन्होंने आजवासीों को सोचता का संसकार सिखाया, सिच्छा का महत संजाया, सयोग और सरकार का रास्ता दिखाया समाजिक अस्तर पर आजवासीों की इस जगरण से जमीदार और ततकाले मिटिस सासंतों बुखलाय उठा, साध ही साथ पाखन्डी जाड़ फोक करने वालों की दुकान दारी भी ठफ हो गई यह सब बिर्शा मुंडा के खिलाब हो गए, उन्होंने बिर्शा को साधिस रजगर फसाने की काले कर्टूते शुरू कर दी यह तो था समाजिक अस्तर पर बिर्शा का प्रभाव काले कानौनों की चिनवती देकर बरबर बिटिस समराज को सासत में डाल दिया दूसरा था आर्थिक अस्तर पर सुधार ताकि आजिवासी समाज को जमिदारों और जमिदारों के आर्थिक सोचलर से मुख किया जा सके बिर्शा मुंडा ने जब समाजिक अस्तर पर आजिवासी समाज में चितना पैदा कर दी तो आर्थी अस्तर पर आज सारे आजिवासिय सोचलन की वृद्ध स्वई ही संग्ड़त होने लगे विर्श्वा मुंडा ने उनके नित्त की कमान सम्हाली आजिवासियों ने बेगैर प्रथा के वृद्ध जवरजस्त अंदरन किया प्रडाम सरूप जबिदारों और जबिदारों के घरोप तथा खेतों और वणों की भूम पर कार रुख गया था तीसरा था रानितिक अस्तर पर आजिवासियों को संग्ड़त करना चुंकि उन्होंने समाजिक और आर्थिक अस्तर पर आधिवासियों में चेतना की चेंगारी सुलगा दी थी अता रानीतिक अस्तर पर इसे आग बनने में देड़ने लगे आधिवासि अपने रानीतिक अधिकारों के प्रतिसजग हुए बिर्शा मुंडा सही मायने में प्राकरम और समाजिक जागण की ध्रातल परतत काली युक के एकलब बरता था स्वामी विवेकरनन थे बिर्शा मुंडा की गर्णा महान देश भक्तों में की जाती है बिर्टिस हुकूमत ने इस खत्रे का संकेश समझ कर बिर्टिस मुंडा को गरिपतार करके जेल में डाल दिया वहां अंग्रेजों ने इन्हें धीमा जहर दिया जिसका राण नजून और नेसों को ये सहीध हो गए तो दोस्तों एत्वी बिर्टिस मुंडा की त्याग और उनका देश करपती युगदान यदि आपको ये जीवन गाता अच्छी लगी हो बिर्टिस मुंडा की तो वीडियो को लाइक सेरे के मन टवस कीजेगा यदि आप नए है चैनले पर तो सबस्क्राइब करने के आने माले हर वीडियो आता सबसे पहले पहुंचे धन्यवाद